कुमारी मायावती, कुमारी मायावती, silence please, silence please, silence please. मान्योप सवापती जी, डिफेंस मिनिस्ट्री से जुड़े, अगस्ता वेस्ट लेंड हेलिकोप्टर सोदे में, घूस खोरी और भरष्टा चार के आरोपो को लेकर, जो आज मानने सदन में चर्चा हो रही है, तो ये मामला कई मायने में अति महत्रपूर्ण वे अति गंभीर भी है, और इस मामले पर, ये इस विशे को लेकर, मुझसे पूर्व तो सत्था पक्ष की ओर से, तो इस मामले में करप्शन हुआ है, बड़े पैमाने पर गड़बड़ी हुई है, तो इसको साबित करने के लिए, तो सत्था पक्ष की ओर से, बहुत कुछ दलीले दी गई है। और दूसरी तरफ, विपक्ष की तरफ से, खासरोट से कांग्रेस पार्टी की ओर से, तो ये कहा गया है कि, जो कुछ सत्था पक्ष की ओर से कहा गया है, ये तत्यहीर है, और इस मामले में कोई गड़बड़ी नहीं हुई है। तो दोनों तरफ से आरोप परते आरोप ये चल रहा है। आज मानने सदन में चल रहा है, और इससे पहले भी, तो भार मीडिया में भी इस मुद्दे को लेकर आरोप और परते आरोप लगाता चलता रहा है। लेकिन ये मामला अति गंबीर है, और इसे हमें लाइटली लेकर नहीं चलना चाहिए हलाके इस समंदित मामला पिछली कांग्रेस पार्टी के यूपीय सरकार से जुड़ा है और इस मामले की अभी CBII वे अन्ने जांच एजेंसिया जांच कर रही है मानने उसवापती जी जब इस मामले की अभी जांच चल रही है CBII जांच कर रही है अन्ने जांच एजेंसिया इसकी जांच कर रही है और अभी जांच पूरी नहीं हुए यह फाइनल रुपोर्ट नहीं आई है तो अच्छा ये होता कि जांच की फाइनल रुपोर्ट आ जाती और उसके बाद फिर इस मामले की मानने सदन में चर्चा कराई जाती तो मैं समझती हुए जादा अच्छा होता लेकिन अभी फाइनल रुपोर्ट आई नहीं है और फाइनल रुपोर्ट आने से पहले ही हलाके सरकार के पास दो साल का लगभग दो साल का समय था तो सरकार जदी चाहती तो इस मामले की अब तक जांच पूरी करा ले थी और जांच कराने के बाद जो भी फाइनल रुपोर्ट आती तथे जो भी सामने आते इसके बाद जद मानने सदन के अंदर चर्चा होती तो मैं समझती हूँ कि यह ज़्यादा उचित हो था लेकिन इसकी फैनल रुपोर्ट आने से पहले ही अभी संधर में एक तरफ वर्तमान केंदर की भाजब पावे एंडिये सरकार का ये कहना है कि पिछली सरकार के हुए इस हेलिकॉप्टर स सोदे के मामले में काफी ज़्यादा गडबड़ी वे भरस्टाचार हुआ है और मौजूदा केंदर की सरकार अपनी इस बात की पुस्टी के लिए इस समंध में इटली की कोट वे वहां की सरकार का हवाला दे कर जो कुछ भी दलिले दे रही हैं वह भी एक जाच का विशे ह तो वही दूसरी तरफ इस मामले में कांग्रेस पार्टी का ये कहना है इस मामले को लेकर कि ये सब केवर राजनितिक दुवेश की भावना से ही किया जा रहा है उनकी पार्टी वे रास्टे नेताओं को बदनाम करने के लिए ये सब साजिस के तहत किया जा रहा है जबकि इस मामले में देश की जनता सही माइने में इसकी पूरी सचाई जानना चाहती है इसके साथ ही देश की जनता ये भी चाहती है कि इसमें जो भी मुख्य दोशी लोग हैं चाहे वो बड़े अधिकारी हो या बड़े राजनेता आदी हो उनके नाम उजागर होने चाहिए साथ ह उनके खिलाफ सक कानूनी कारवाई भी होनी चाहिए लेकिन यहां हमारी पार्टी का ये भी कहना है कि इस मामले की वर्तमान केंदर की सरकार द्वारा CBI वे अन्य जांच एजेंसिय द्वारा जो भी जांच परताल कराई जा रही है तो वे पूरे तोर से निस्पक्ष वे सही होनी चाहिए और समय से होनी चाहिए दो साल लगभग दो साल का समय बीच चुका अभी तो कोई सही तत्ते सामने नहीं आया है इसलिए हमारी पार्टी का ये कहना है कि इस मामले की जांच CBI वे अन्य जांच एजेंसिया जो भी कर रही है वो पूरे तोर से निस्पक्ष होनी चाहिए और इसको ज़्यादा लंबा नहीं लटकाना चाहिए जितना हो सके जल्दी से जल्दी सही तत्थे देशवासियों क इसलिए हैं जिस तरीके से आरोप पड़ते आरोप लगाए जा रहे हैं तो इससे हमें इसमें हमें कुछ संदेपूर्ण ही नजर आ रहा है ऐसी स्थिति में हमारी पार्टी का केंदर की सरकार से ये कहना है कि इस मामले की CBI वे अन्य एजेंसियों दुआरा जो भी जांच परताल की कराई जारी है या की जारी है वे मानने सुप्रीम कोड की देख रेक में ही होनी चाहिए हमारी पार्टी का ये कहना है ये अति गंभीर मामला है कोकि कांग्रेस के लोग कुछ और कह रहे हैं सतापक्स के और से बीजेपी के लोग कुछ और कह रहे हैं सही तथे दे मामले की जांच मानने सुप्रीम कोट की निगरानी में होनी चाहिए ताकि सही तथे सामने आ सकें देशवासियों के सामने इसके साथ इस परकड में जो भी मुख्य दोशी लोग हैं उनका भी खुलासा हो सकें और इतना ही नहीं बलकि इस संबंद्वे यहां मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि हमारी पाटी इस मामले की जांच मानने सुप्रीम कोट की निगरानी में इसलिए करने की माँकर रहे है क्योंकि पिछले कुछ वर्सों से CBI जांच एजनसी को लेकर अधिकांस आम लोगों का ये मामला है कि देश की सर्वोची CBI जांच एजनसी का अब अध आपने राजनितिक स्वार्त में इसका अधिकतर दुरुपयोगी करती हैं इसके अनेकों उधारन हमारे सामने मौजूद हैं उसके मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाना चाहती हूँ ऐसी स्तिति में समंदित मामला जो अती महत्रपुन वे अती गंबीर भी है इसकी जांच मा पढ़ते अरोप लगाने का इस सिलसला भी फिर कुछ हद तक जरूर बंग हो जाएगा जदी मानने सुप्रेम कोट की निगरानी में इसकी जांच होती है और अब संक्षेप में मेरा पुने यही कहना है कि इस मामले की जांच पूरी मांदारी में निस्पक शुरूब से की जानी चाहिए और थात राजनितिक द्वेश की भावना से नहीं की जानी चाहिए जैसा कि कांग्रेस पार्टी के लोग सरकार पर ये लगातार अरोप लगा रहे हैं कि ये राजनितिक द्वेश की भावना से हो रहा है वरना इस मामले की राजनितिक द्वेश से की गई कार आगे चलकर फिर बीजेपी वेन के सयोगी दलो को भी काफी हद तक महगी पड़ सकती हैं तो इसलिए हमारी पार्टी का यही कहना है कि इस मसले को लेकर जो जैसे ही इस बार हाउस शुरू हुआ तो लगभग दो दिन तक हाउस नहीं चला मीडिया में अलग इसके पर आरोप परते आरोप एक दूसरे के पर लगते रहे हाउस की कारवाई बादीत रही जबकि इस समय हमारा जो देश है अनेको गंबिर समस्याओं से जूद रहा है और सबसे ज़्यादा सूखे से जूद रहा है पानी की विकर समस्या है इन सारे दोग को दर किनार करते हुए जबकि अभी CBI ने कोई जांच की फैनल रिपोर्ट भी नहीं दिया है और इसको लेकर हाउस की कारवाई को रोका जा रहा है जरूरी मुद्दों से ध्यान हटाया जा रहा है तो मैं समझते हुए ठीक नहीं है इसमें हमें राजनितिक भूल नजर आती है वर्थमान सरकार की ओर से भी और विपक्ष की ओर से भी खास ओर से यह कहना है हमारी पार्टी की तरफ से कि ये इस मांले की जांच निस्पक्ष होनी चाहिए इसलिए मंतरी जी इदर बैठे है आप मानने परद्धान मंतरी जी से इसके उपड़ चर्चा करें और इस मामले की जो CBI जो जांच हो रही है इस मामले की तो ये मानने सुप्रीम कोट की देखरेक में कराई जाए तो ये ज़्यादा भैतर होगा ताकि दूद का दूद और पानी का पानी देशवासियों के सामने आ सके ऐसी मैं मान करते हू अपनी बात ही समाद करते हूं धन्यवाद